आज हम डिस्कस करेंगे इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस का Direct से Indirect कैसे बनाते हैं, और इसमें दोनों प्रकार के देखेंगे ये, क्योंकि क्वेश्चन वाले सेंटेंस होते हैं तो यस नो वाले भी और डब्ल्यू एच वाले भी। तो रिपोर्टेड स्पीच जब हमारी इंटरोगेटिव सेंटेंसेज में हो तो एक तो होता है यस नो वाले क्वेश्चन। तो आपको पता है यस नो वाले क्या होते हैं, जो ऑक्सिलरी वर्ब से शुरू होते हैं, ऑक्सिलरी वर्ब से शुरू होने वाले सेंटेंस होते हैं, इनका आंसर यस या नो में होता है। तो ऑक्सिलरी वर्ब्स आप सभी जानते हो, जैसे do, does, did, is, am, are, was, were, has, have, had, shall, will, may, can, should, would, might, ये सभी क्या है, ऑक्सिलरी वर्ब है। और दूसरे इसमें सेंटेंस होते हैं जो डब्ल्यू एच से शुरू हो, इस प्रकार के सेंटेंस। डब्ल्यू एच वर्ड होते हैं हमारे who, what, when, which, where, whom, whose, why, how, ये सभी क्या है, डब्ल्यू एच वर्ड है। तो ये आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए, बेसिक है। इसके बाद हम लेते हैं रिपोर्टेड स्पीच इंटरोगेटिव सेंटेंस में हो तो Indirect Speech में क्या-क्या बदलाव होगा वो आपको जानना जरूरी है। ये विशेष है, यानी इंटरोगेटिव सेंटेंस के विशेष यानी स्पेशल रूल्स है। जनरल रूल्स तो मैं पहले बता चुका हूँ, वो तो सभी पर फॉलो होंगे। तो रिपोर्टिंग वर्ब में इस प्रकार परिवर्तन होगा। क्या होगा भैया, रिपोर्टिंग वर्ब बोला है मैंने। यदि रिपोर्टिंग वर्ब से या से टू है तो आप आस्क में बदल दोगे, क्लियर है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस में, क्वेश्चन वाले में। यदि सेज या सेज टू है तो आप आस्क्स में बदल दोगे, और यदि सेड या सेड टू है तो आप आस्क्ड में बदल दोगे। ये क्लियर हो जाना चाहिए तीनों चीजें। अगर आपने इतना समझ लिया तो फिर आपका काम हो गया है। नेक्स्ट क्या है, दूसरा रूल्स, इन्वर्टेड कॉमास को हटा देंगे और उसके बदले दैट का यूज नहीं करेंगे। देखिए हमने असर्टिव सेंटेंस में दैट का यूज किया था, आपको पता है ना, यहाँ नहीं करना है तो किसका यूज करेंगे, ऑक्सिलरी वर्ब से शुरू होने वाले सेंटेंस में तो आप इफ या वेदर का यूज करोगे, दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हो। और डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू होने वाले सेंटेंस में उसी डब्ल्यू एच वर्ड का हम यूज करेंगे जब हम इन्वर्टेड कॉमाज हटाएंगे। तो ध्यान रखना दैट का यूज यहाँ नहीं करना। इंट्रोगेटिव सेंटेंसेज में यदि ऑक्सिलरी वर्ब से शुरू है तो इफ या वेदर का यूज करो और इन्वर्टेड कॉमा हटा दो। और यदि डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू है तो फिर वही डब्ल्यू एच वर्ड जो है यूज होगा इन्वर्टेड कॉमाज के स्थान पर। नेक्स्ट क्या होगा, इंट्रोगेटिव सेंटेंस को आप असर्टिव सेंटेंसेस बनाओगे, यानी साधारण वाक्य बना दोगे। तो जब आप साधारण वाक्य बनाओगे तो स्वाभाविक है कि उसका जो क्वेश्चन मार्क्स है वो हट जाएगा और फुल स्टॉप आएगा। तो साधारण वाक्य जब आप बनाओगे असर्टिव सेंटेंस तो सबसे पहले आप सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब, ये पैटर्न रहेगा, क्लियर है। और फिर बाकी सभी जनरल रूल्स का पालन करना ही है। और यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो देख लीजिए जनरल रूल्स वाला।
अब आप यहाँ पे एग्जाम्पल लीजिए, हम लेते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस जिनका आंसर यस या नो में होता है, यानी ऑक्सिलरी वर्ब से शुरू होने वाले इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस। वह कहती है क्या मैं सुंदर लग रही हूँ। अब देखिए ये सेंटेंस है, he says am I looking beautiful, क्या मैं सुंदर लग रही हूँ। और ये मैंने टेंस में बताया, जब ऑक्सिलरी वर्ब से शुरू होता है कोई सेंटेंस तो उसका जो स्टार्टिंग क्या से होता है, और क्या मैं सुंदर लग रही हूँ, यदि लग रही है तो यस और नहीं लग रही है तो नो, इसलिए इनको यस नो वाले, यस नो आंसर वाले हम क्वेश्चन कहते हैं। अब ये हमारा जो है Direct Speech में है, क्लियर है। इसको इनडायरेक्ट बनाना है, बिल्कुल आसान है। सी, सी लिख दिया, आस्क्स आया है तो अब ये सेज है, सॉरी सेज है, इसकी जगह आप आस्क्स लिख दोगे और ये इन्वर्टेड कॉमाज हटा करके वेदर या इफ का यूज कर लोगे, क्लियर। अब आप पकड़िए, मैंने कहा इसके बाद आपको सब्जेक्ट फिर वर्ब देना है, यानी इसको आपको असर्टिव सेंटेंस बनाना है, यानी कि साधारण वाक्य बनाना है, क्योंकि क्वेश्चन मार्क हमें हटाना है। सब्जेक्ट क्या था यहाँ, आई, और आई क्या है हमारा फर्स्ट पर्सन है, ठीक है, आई फर्स्ट पर्सन सिंगुलर है, तो फर्स्ट पर्सन यदि होता है तो हमारी रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। सब्जेक्ट क्या है, सी, तो सी वैसे के वैसे आ जाएगा, और सी के साथ सेंटेंस किसमें है, एम आई लुकिंग ब्यूटीफुल, यानी प्रेजेंट कंटिन्यूअस का है, तो ये किसमें बन जाएगा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में ही रहेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ सेज आया है, और ये पहले जब रूल्स बताया था जनरल, यदि हमारी रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट या फ्यूचर में हो तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में परिवर्तन नहीं होगा। तो सी के साथ is use करेंगे, क्योंकि आई के साथ एम यूज होता है, तो सी के साथ इज और फिर वैसे की वैसे जो है लुकिंग ब्यूटीफुल। तो ये किसमें रहा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस का था और प्रेजेंट कंटिन्यूअस में ही बना। क्यों? क्योंकि हमारी जो रिपोर्टिंग वर्ब है वो प्रेजेंट में है। क्लियर? बहुत आसान है, देखिए बन गया ना। नेक्स्ट एग्जांपल लो, Kavita said to me do you know Lokesh. Kavita ने मुझसे कहा क्या तुम लोकेश को जानते हो, यदि जानते हो तो हाँ, नहीं जानते हो तो ना, यानी यस नो। अब लेकिन यहाँ पे देखिए कविता सेड टू मी, तो कविता है लिख दो, सेड टू आया है, आस्क लिख दोगे, और ये है मी, वैसे कि वैसे आ जाएगा। अब आप यहाँ देखिए इन्वर्टेड कॉमा हटाओ, इफ या वेदर किसी का यूज करो, मैंने दोनों लगा दिए, आप एक का यूज करना है, ऑब्लिक करके लिखा है। क्लियर है? ये चीज आपको ध्यान हो जानी चाहिए। अब यहाँ देखिए भैया, ये जो वर्ब है हमारी रिपोर्टिंग वर्ब किसमें है, सेड, से का सेकंड फॉर्म है, इसका मतलब इसके टेंस में अब चेंज करना पड़ेगा। तो ये किसमें है, डू यू नो लोकेश, यानी प्रेजेंट इंडेफिनेट का है। क्लियर है? तो ये हमारा बनेगा पास्ट इंडेफिनेट में, और वो भी कैसा, क्योंकि इसको कन्वर्ट करना हमें किसमें, असर्टिव सेंटेंस में, साधारण वाक्य में। तो पहले तो आप सब्जेक्ट ढूंढो, यहाँ पे क्या है यू, और यू जो है हमारा सेकंड पर्सन है, तो रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। ऑब्जेक्ट क्या है, मी, ये सब्जेक्टिव केस में है यू और ये ऑब्जेक्टिव में है, तो इसका सब्जेक्टिव केस क्या हो जाएगा, मी का आई।
अब ये हमारा प्रेजेंट प्रेजेंट जो है इंडेफिनेट में है तो आप पास्ट इंडेफिनेट में बदलोगे तो यहाँ पास्ट इंडेफिनेट में जो हमारा असर्टिव सेंटेंस होता है उसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है तो नो का हो जाएगा न्यू और फिर लोकेश वैसे वैसे और फुल स्टॉप लगा दोगे। देखिए बताइए कहाँ दिक्कत आ रही? तो कह रहा हूँ ना पूरे नंबर दिलवा के छोड़ूँगा, आप टेंशन मत करो। Next he said to me did you lend me your mobile उसने मुझसे कहा, क्या तुमने मुझे अपना मोबाइल उधार दिया था? भूल गया होगा लेके तो पूछ रहा है। उसने मुझसे कहा, क्या तुमने मुझे अपना मोबाइल उधार दिया था? यदि दिया है तो यस, नहीं दिया है तो नो। अब सेंटेंस पे आ जाइए। ही है भैया, ही लिख दो, सेट टू है, आस्क लिख दो, मी वैसे वैसे लिख दो, हटाइए, देखिए किसका है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, ये हटा दीजिए और यहाँ लिख दीजिए इफ़ या वेदर, किसी का यूज़ करिए। अब ढूंढिए सब्जेक्ट क्या है, you. Second person है, ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा, अभी बताया था आई हो गया। ये हमारा जो है पास्ट में है, सेकंड है ना, सेकंड फॉर्म है, से की सेकंड फॉर्म। जब ये पास्ट में है तो इसका टेंस बदलेगा और इसका जो टेंस है did you land, ये हमारा टेंस किसमें है, पास्ट इंडेफिनेट में। तो ये पास्ट इंडेफिनेट किसमें बदलता है आपको पता होना चाहिए, पास्ट परफेक्ट में। तो आई के साथ आप यूज़ करोगे हेल्पिंग वर्ब हैड और उसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो लैंड है यहाँ, इसकी थर्ड फॉर्म और सेकंड फॉर्म एक ही होती है, लैंड ये हो गया। अब यहाँ क्या है, मी, और मी क्या है ये यहाँ पे फ़र्स्ट पर्सन होता है, फ़र्स्ट पर्सन है, ऑब्जेक्ट है, फ़र्स्ट पर्सन हमेशा चेंज होता है हमारी रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार। तो ये ऑब्जेक्टिव केस में है मी, तो यहाँ पे ही, तो ही का ऑब्जेक्टिव केस आ जाएगा हिम। क्लियर इसके अनुसार। अब नेक्स्ट है योर मोबाइल, तो योर को भी तो चेंज करना पड़ेगा। योर क्या है, सेकंड पर्सन है और ये चेंज होगा इसके अनुसार। ये पजेसिव एडजेक्टिव है, तो मी यानी इसका सब्जेक्ट होता है आई, और आई का पजेसिव एडजेक्टिव क्या होगा, माई, तो my mobile. बताइए कहाँ दिक्कत आई, क्यों बेटा? अरे वाह, नहीं है ना दिक्कत, good. Next, Ravi said to me are you not going to school. Ravi ने मुझसे कहा क्या तुम विद्यालय नहीं जा रहे हो। तो अब यहाँ पे देखिए रवि सेड टू है, आस्क्ड हो जाएगा, मी वैसे कि वैसे इन्वर्टेड कॉमा हटाओ, इफ़ या वेदर का यूज़ करो, कर दिया। यहाँ देखिए वर्ब किसमें थी हमारी, सेकंड फॉर्म यानी पास्ट में है, इसका मतलब इसके टेंस में चेंज होगा। ये किस टेंस का है, are you not going to school, भैया ये है प्रेजेंट कंटिन्यूअस का नेगेटिव सेंटेंस है, तो कन्वर्ट किसमें होगा, पास्ट कंटिन्यूअस में होगा। क्लियर। तो सब्जेक्ट ढूंढो क्या है, यू, और यू जो सेकंड है क्या पर्सन, ऑब्जेक्ट के अनुसार कन्वर्ट होगा, तो you subjective case है, मी का सब्जेक्टिव केस क्या हुआ, आई। ठीक है, अब आई है ये कन्वर्ट किसमें होगा, क्योंकि ये हमारा पास्ट सॉरी प्रेजेंट कंटिन्यूअस का है तो पास्ट कंटिन्यूअस में होगा। आई के साथ वाज का यूज़ करते हैं, फिर नॉट गोइंग टू स्कूल, और ये आ गया फुल स्टॉप। बताओ बेटा कहाँ दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं।
Next, Muskan said to Kamal can you help me. Muskan ने कमल से कहा क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो। सेंटेंस यानी ये जो वर्ब है रिपोर्टिंग पास्ट में है, मतलब इसमें बदलाव होगा। मुस्कान सेड टू है, आस्क्ड हो जाएगा कमल, इन्वर्टेड कॉमा हटाओ, वेदर या इफ का यूज करो। क्या है भैया यू, और यू क्या है सेकंड पर्सन है, किसके अनुसार होगा ऑब्जेक्ट के अनुसार। ऑब्जेक्ट क्या है कमल, किसी लड़के का नाम है भैया, मेल है, तो ये क्या हो गया थर्ड पर्सन है, मेल, ही में कन्वर्ट हो गया, सब्जेक्टिव केस। कैन है कुड में चेंज हो जाएगा, हेल्प वैसे कि वैसे, मी आया है लास्ट में, मी क्या है फर्स्ट पर्सन, आ जाओ सब्जेक्ट पे, मुस्कान लड़की है, ठीक है, तो ये क्या है ऑब्जेक्टिव केस में है, और यहाँ लड़की के लिए हम सी यूज करते हैं, और सी का ऑब्जेक्टिव केस क्या होगा हर। बताइए, फुल स्टॉप आ गया फिर। Next, Vinod said to Rakesh will you go to school today. Vinod ने राकेश से कहा क्या तुम आज स्कूल जाओगे। विनोद आस्क्ड, सेड टू को आस्क्ड राकेश, कॉमा हटा दीजिए, इन्वर्टेड लगा दीजिए इफ या वेदर, किसमें है पास्ट में है, टेंस में चेंज होगा, बिल्कुल होगा। तो अब आप यहाँ देखिए क्या है सब्जेक्ट भैया यू, तो आ जाइए ऑब्जेक्ट पे, राकेश है, कौन है लड़का है, मेल है, थर्ड पर्सन है, ही लगा दो, विल आया है उड हो जाएगा, गो टू स्कूल भैया टुडे भी तो है, और जब ये हमारी रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होगी तो टुडे भी तो बदलेगा, इसको हम बोलते हैं दैट डे में कन्वर्ट कर देंगे। बताइए कोई दिक्कत नहीं है। अब नेक्स्ट आ जाओ हमारा, जब रिपोर्टेड स्पीच यानी इंट्रोगेटिव सेंटेंस भी कौन सा डब्ल्यू एच वर्ड वाला हो। Vinod said to Rakesh who are you. Vinod ने राकेश से कहा आप कौन हैं। देखिए यहाँ पे जो है इंट्रोगेटिव सेंटेंस है लेकिन डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू हो रहा है। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। विनोद सेड टू है, आस्क्ड हो जाएगा और राकेश वैसे के वैसे, ये हमारा पास्ट में है, ठीक है, तो इसमें टेंस में चेंज होगा। तो हु आर यू ये हमारा प्रेजेंट में है यानी सिंपल, तो आर इज आर को हम वाज में चेंज करते हैं। क्लियर है, यहाँ इन्वर्टेड कॉमा हटा के डब्ल्यू एच वर्ड ही लिखना है, हु लिख दिया, यू है भैया सब्जेक्ट, तो यू जो है ना जिसके अनुसार चेंज होगा, रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट कौन है, राकेश, किसी लड़के का नाम है, इसके लिए हम यूज करते हैं, सिंगल है, ही का ही आर कन्वर्ट हो जाएगा वाज में, फुल स्टॉप लगा दो, इतना ही सेंटेंस, आगे कुछ दिया नहीं है तो क्या करोगे। He said to me what is your name, उसने मुझसे कहा आपका नाम क्या है। ठीक है, तो व्हाट से शुरू हुआ है यानी डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू हुआ है। चलिए आइए कन्वर्ट कीजिए।
He said to को आस्क्ड में मी वैसे के वैसे इन्वर्टेड कॉमा हटाओ और क्या लगाओगे, if whether, no, W H word का है भैया, वाट ही आएगा, ठीक है। ये टेंस किसमें है, व्हाट इज योर नेम, तो सिंपल वही है प्रेजेंट में, ठीक है। अब यहाँ दीजिए योर नेम, योर नेम, ठीक है। तो योर जो है हमारा क्या है, सेकंड पर्सन है और पजेसिव एडजेक्टिव है, क्योंकि यहाँ नाउन आ रहा है इसके बाद, इसलिए। अब ये जो हमारा ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा, तो मी इसका सब्जेक्ट होता है आई, और आई का पजेसिव एडजेक्टिव क्या होता है, माई, तो my name, और इज का हो जाएगा वाज, फुल स्टॉप लगा दो, पूरे में से पूरे नंबर पक्के। Next, Sonam said to me why are you sad. Sonam ने मुझसे कहा तुम उदास क्यों हो। अरे बेटा क्यों उदास हो, जब पूरा तुम्हें समझ में आ रहा है, उदास होने की जरूरत कहाँ पड़ रही है बताओ। चलिए चेंज करते हैं, अरे बच्चा है नादान है। सोनम सेड टू का आस्क मी वैसे के वैसे, क्या है भैया, why are you sad, why है, डब्ल्यू एच वर्ड है, इन्वर्टेड कॉमा हटाओ, वाई लगा दो, ठीक है। सिंपल प्रेजेंट में हम है, आर यूज हुआ, इज एम आर है, यहाँ पे यू हमारा सब्जेक्ट है, सेकंड पर्सन के अनुसार चेंज होगा, मी का सब्जेक्टिव केस आई, फिर आई के साथ वाज का यूज होगा, ठीक है, और सेड वैसे वैसे आएगा, लगा दो फुल स्टॉप, पूरे नंबर पक्के। अब यहाँ पे एक चीज देखिए, मैं आपको एक विशेष इसमें एग्जांपल दे रहा हूँ जो कई बार परीक्षा में पूछ लिया जाता है, बहुत ध्यान रखना है। यदि किसी क्वेश्चन का आंसर यस नो में हो तो, यानी उसमें दिया हुआ हो, जैसे ये देखो आप, Radha said to Ravi can you give me your pen, तो रवि कहता है, यानी Ravi said yes. Radha said to Ravi, Radha ने रवि से कहा can you give me your pen, तो क्या आप मुझे अपना पेन दे सकते हैं। तो रवि सेड, रवि ने कहा यस, हाँ। अब बताइए इसका कैसे चेंज करोगे, देखिए ध्यान से दीजिएगा इस पे, यहाँ तक का जो पोर्शन है वो तो वैसे के वैसे करना है, आप लिख दोगे राधा सेड टू को आस्क्ड और रवि वैसे के वैसे, ठीक है। हमारा ऑक्सिलरी वर्ब से शुरू हुआ है सेंटेंस, इफ या वेदर का यूज करोगे। सब्जेक्ट क्या है, अब देखिए यहाँ पे क्या है, पास्ट में है तो यहाँ चेंज होगी वर्ब, क्लियर है। तो यू है सेकंड पर्सन, इसके अनुसार चेंज होगा, ही आ गया, तो कैन का हो जाएगा कुड, इसके बाद गिव, मी है, मी क्या है, फर्स्ट पर्सन जो हमारा आई होता है उसका ऑब्जेक्ट है, तो ये फर्स्ट पर्सन है, सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। राधा है, राधा कौन है, लड़की है, और लड़की के लिए सब्जेक्ट केस होता है सी और ऑब्जेक्ट हर, क्योंकि ऑब्जेक्ट केस में हर आ जाएगा। अब योर पेन, ये पजेसिव है, योर सेकंड पर्सन है, चेंज होगा ऑब्जेक्ट के अनुसार। तो रवि है, लड़का है, ही का यूज होता है, तो ही का पजेसिव एडजेक्टिव क्या होता है, हिज, तो हिज पेन। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। आगे है रवि सेड यस, तो ये जो रवि है ना, ये हमारा ऑब्जेक्ट ही तो है, तो ये इसके अनुसार ही चेंज हो जाता है ऑब्जेक्ट के अनुसार। तो यहाँ रवि है तो ही का यूज करोगे क्योंकि लड़के के लिए यूज हुआ है, क्लियर है ना।
रवि है तो लड़के के लिए यूज हुआ है। अब यहाँ सेड को आप कन्वर्ट कर दोगे रिप्लाइड में, और यदि आंसर यस है तो लिख दोगे इन दी पॉजिटिव या इन दी अफर्मेटिव, कोई भी यूज कर सकते हो, इन दी पॉजिटिव या in the affirmative. Concept clear हो जाना चाहिए बिल्कुल। यदि मान लीजिए यहाँ रवि कहता कि नो, अगर यस की जगह नो होता तो आपको पूरा सेंटेंस वैसे कि वैसे लिखना था, केवल यहाँ होता ही रिप्लाइड इन दी नेगेटिव, यानी पॉजिटिव की जगह आप क्या लिखते नेगेटिव, बस इतना सा अंतर होता यदि यहाँ इसका रिप्लाई नो होता तो। इंपेरेटिव सेंटेंस जो आज्ञा सूचक यानी कमांड, ऑर्डर और रिक्वेस्ट को शो करते हैं। इंपेरेटिव सेंटेंस से आदेश यानी ऑर्डर, निर्देश, डायरेक्शन या कमांड, प्रार्थना, अनुरोध यानी रिक्वेस्ट, सुझाव, सजेशन, सलाह, एडवाइस का बोध होता है, वो हमारे इंपेरेटिव सेंटेंस कहलाते हैं। इस प्रकार के सेंटेंस की Indirect Speech में बदलने के रूल्स क्या हैं, किस प्रकार से हम Direct से इनडायरेक्ट में बदलेंगे, उसके जनरल रूल्स तो मैंने अलग से वीडियो बना रखा है, उसे आप देख लें, नहीं देखे हैं तो। अब यहाँ जो है इंपेरेटिव सेंटेंसेज के कुछ विशेष यानी स्पेशल रूल्स हैं, उन पर हम फोकस करेंगे। पहला, रिपोर्टिंग वर्ब को tell, ask, order, command, request, suggest, advice, warn यानी चेतावनी देना, इसमें हम बदलते हैं। जो रिपोर्टिंग वर्ब हमारी है ना, से, सेज या सेड, तो उसको हम सिचुएशन के अनुसार इन शब्दों में बदल देंगे। और यदि आपको कुछ समझ नहीं आए ना किसमें बदलना है, तो आप आस्क का यूज करें। सबसे सिंपल फॉर्मेट यही है। कहीं भी यदि आपको डाउट हो, कुछ समझ नहीं आ रहा, तो आप आस्क, आस्क और आस्क इसका यूज करें तो आपका वो भी सेंटेंस करेक्ट होगा। इसलिए मैंने यह स्पेशल अंडरलाइन किया है। नेक्स्ट क्या है, Direct Speech में रिपोर्टिंग वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट हो या न हो, तो सामान्यतः ऑब्जेक्ट रहता है, यदि नहीं है तो भी Indirect Speech में रिपोर्टिंग वर्ब के बाद आपको ऑब्जेक्ट अवश्य लगाना है आपके सेंटेंस के अकॉर्डिंग। क्लियर है? तीसरा है प्लीज काइंडली जैसे शब्दों को आप हटा दें। यदि सेंटेंस में प्लीज काइंडली इन शब्दों का यूज हुआ है तो उसको हटा दें। और नेक्स्ट है इन्वर्टेड कॉमाज को टू में बदल दे। जो इन्वर्टेड कॉमाज है, विशेष ध्यान रखिएगा, इंपेरेटिव सेंटेंस में हम इन्वर्टेड कॉमाज के बदले टू लगाते हैं। लेकिन यदि नेगेटिव सेंटेंस हो, हमारा इंपेरेटिव सेंटेंस कैसा हो, नेगेटिव हो, तो do not का यूज होता है या शॉर्ट में कहें डोंट का यूज होता है, तो इसको हटा करके आप not to का यूज करें। Not to यदि नेगेटिव है तो, अगर यदि नेगेटिव नहीं है तो फिर आप टू का यूज करोगे इन्वर्टेड कॉमाज के स्थान पर। क्लियर?
अब यहाँ पे देखिए आप एक विशेष नोट है, not to के स्थान पे आप फॉरबिड, फॉरबिड्स या फॉरबेड का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना ये वर्ड अपने आप में नेगेटिव है तो इसके साथ आपको नॉट का यूज नहीं करना है। अगर आप फॉरबिड, फॉरबिड्स, फॉरबेड का यूज करते हैं तो ये शब्द अपने आप में नेगेटिव है, तो इसके साथ आप नॉट का यूज ना करें, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट, अब हम एग्जाम्पल लेते हैं। The teacher said to Ravi sit down. अध्यापक ने रवि से कहा बैठ जाओ। तो देखिए आपको पता है इंपेरेटिव सेंटेंस ऐसे होते हैं जो वर्ब से शुरू होते हैं, है ना, डायरेक्टली वर्ब से शुरू होते हैं और इनमें किसी प्रकार कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं होती है। सीधा सेंटेंस होता है सिट डाउन यानी बैठ जाओ। तो अब आप इसको देखिए कैसे कन्वर्ट करोगे, बहुत ईजी है। आप लिखोगे the teacher said to Ravi. अब आप देखिए इस तरह के सेंटेंस में क्या है, टीचर है ऑर्डर दे रहा है, किसको, रवि को, तो आप लिख दोगे द टीचर सेड टू है तो ऑर्डर्ड लिखोगे, फिर रवि, इन्वर्टेड कॉमा हटाओ, टू का यूज करो, बाकी वैसे के वैसे लिख दो सिट डाउन। देखिए कितना सिंपल है, बताइए इसमें कहाँ दिक्कत है। अरे बताओ ना यार, कहीं नंबर कटने की गुंजाइश है क्या? नहीं है ना, तो फिर आप यूँ ही क्यों घबरा रहे थे, बहुत आसान है। अच्छा, सेंटेंस ऐसे भी हो सकता है, अध्यापक ने कहा बैठ जाओ रवि, यानी कि किसी व्यक्ति का नाम संबोधन के रूप में भी यूज किया जा सकता है। और ये मैंने पहले भी बताया है, जो असर्टिव सेंटेंस बताया तो उसमें बताया है यदि संबोधन के रूप में हो तो क्या करना है। तो जो संबोधन वाला वर्ड है वो यहाँ पहले भी हो सकता है, बाद में भी हो सकता है। अब इसको देखिए, the teacher said sit down Ravi, comma लगा, फिर जो है रवि को संबोधित किया जा रहा है। तो जो संबोधित वाला वर्ड होता है ना, हम उसको रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट बना देते हैं। क्लियर है? The teacher ordered Ravi to sit down. Clear है? देखिए केवल मैंने ये एग्जाम्पल यहाँ क्लियर करने के लिए यहाँ पे दिया है ताकि आपको दिक्कत ना आए। तो ये रवि यहाँ भी हो सकता था, रवि कॉमा सिट डाउन, तब भी बात वही होती, the teacher ordered Ravi to sit down. Clear concept? आगे बढ़े। करिश्मा ने कहा अपने खिलौनों से खेलो करीना, तो करीना को संबोधित किया जा रहा है, वही सिचुएशन अभी जो मैंने बताई। Karishma said play with your toys Kareena, बनाओ। तो करिश्मा आस्क और करीना को आप ऑब्जेक्ट बना दो, टू लगा के सेंटेंस वैसे वैसे लिख दो, प्ले विथ योर टॉयज, लेकिन ध्यान रखना योर है यहाँ, हमारे जो प्रोनाउन है वो तो वह पर्सन जो है वो तो चेंज होंगे रूल्स के अकॉर्डिंग, और ये जनरल रूल्स में मैंने बताया था। तो योर क्या है यहाँ पे आपको पता है, सेकंड पर्सन जो हमारा होता है यू, उसका ये पजेसिव एडजेक्टिव है। तो ये सेकंड पर्सन का अगर है तो ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। ऑब्जेक्ट हमारा क्या हो गया, करीना। करीना क्या है, किसी लड़की का नाम है।
तो इसका सब्जेक्टिव केस होता है सी और पजेसिव केस क्या होता है? हर। तो यहाँ हो जाएगा to play with her toys. बताइए कहीं दिक्कत है क्या? कहीं नहीं है ना। अब मैंने कहा था कि अगर कुछ बात समझ में नहीं आए तो आप आस्क का यूज करो, तो आस्क का यूज हो जाएगा क्योंकि ये सेकंड फॉर्म है, सेड। तो करिश्मा ने कहा अपने खिलौनों से खेलो, ये ऑर्डर भी हो सकता है, एडवाइस भी हो सकती थी। तो आपको जहां कंफ्यूजन लगे आप सीधा आस्क का यूज करें। Clear? Next, he said to me bring a glass of water. उसने मुझसे कहा एक गिलास पानी लाओ। आप क्या बनाओगे? ऑर्डर दिया जा रहा है, ठीक है। उसने मुझसे कहा एक गिलास पानी लाओ, ऑर्डर दिया ना कि जा एक गिलास पानी लेके आ। तो he said to ordered me, इसके बाद इन्वर्टेड कॉमा हटाओ, टू लगाओ, बाकी सेंटेंस वैसे के वैसे लिख दो, इंपेरेटिव है तो bring a glass of water. Clear? अगर ये सेंटेंस ऐसे होता, उसने मुझसे कहा कृपया मुझे एक गिलास पानी दे, तो he said to me please give me a glass of water. ये क्या है भैया? प्लीज लग गया, यानी रिक्वेस्ट की जा रही है। और हमने कहा था यदि प्लीज या काइंडली वर्ड है हमारा Direct Speech में तो इनडायरेक्ट में इनको हटा देते हैं, तो यहाँ तो हटा देंगे। तो बनाइए इसको, he said to यानी क्या, किसमें कन्वर्ट करोगे? रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्टेड मी, इन्वर्टेड कॉमा हटाओ, टू लगाओ, प्लीज हटा दो। इसके बाद give me a glass of water. लेकिन यहाँ ध्यान रखिए मी का यूज हुआ है, मी क्या है हमारा फर्स्ट पर्सन है और ये आई जो है इसका ऑब्जेक्ट है। तो अब आप यहाँ पे आ जाओ, फर्स्ट पर्सन है, सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। सब्जेक्ट क्या है? ही, और ही का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है? हिम। तो he requested me to give him a glass of water. बताइए कोई समस्या नहीं है ना? Next, he said consult a doctor. उसने कहा डॉक्टर की सलाह लो। तो एक तरह से एडवाइस भी हो सकती है, सजेशन भी हो सकता है कि उसको सुझाव दिया जा रहा है कि भैया डॉक्टर की सलाह लो, आपकी जो बीमारी है ये ज्यादा बढ़ती जा रही है। तो आप इस तरह से, आप देखिए यहाँ पे ऑब्जेक्ट भी नहीं है और हमने कहा था कि आपको ऑब्जेक्ट लेना है, तो he said consult a doctor, किसको कहा जा रहा है? तो आप अपने हिसाब से कर सकते हो। He suggested me to consult a doctor, inverted comma हटाओ, टू लगा दिया, मी हमने ऑब्जेक्ट अपनी तरफ से लगा दिया, तो मुझे ही तो किया जा रहा है, यानी आपको ही तो किया जा रहा है। तो he suggested me to consult a doctor. Sonu ने कोमल से कहा दवाओं का नियमित रूप से सेवन करें। Sonu said to Komal take medicine regularly. क्या करोगे? एडवाइस, सलाह दी जा रही है सोनू, तो यहाँ पे आप लिख दोगे एडवाइस कोमल, ये हटाओ, इन्वर्टेड कॉमा टू लगा दो, टेक मेडिसिन रेगुलरली। बताओ कहाँ दिक्कत है?
अब यदि इंपेरेटिव सेंटेंसेज हमारे नेगेटिव हो, अभी तक तो हम पॉजिटिव की बात कर रहे थे, तो नेगेटिव में जो है डू नॉट या डोंट का यूज होता है, आपको पता होगा। तो he said to his friend don't smoke या डू नॉट स्मोक, उसने अपने मित्र से कहा धूम्रपान मत करो। क्लियर है? अब आप इसको बनाओ। तो एक तरह से सलाह दी जा रही है, तो ही एडवाइज हिज फ्रेंड, और हमने कहा था जब डोंट हो इसको हटा करके नॉट टू का प्रयोग करोगे, फिर बाकी वैसे के वैसे लिख दोगे। तो डू नॉट है या डोंट है, इसको हटा करके आप किसका यूज करो, नॉट टू का। इस तरह के सेंटेंस आप ऐसे भी बना सकते हो Indirect Speech में ही, और यहाँ पे जब नेगेटिव होता है तो आप फॉरवर्ड का भी यूज कर सकते हो। इसके बाद ऑब्जेक्ट हिज फ्रेंड, फिर टू स्मोक। तो मैंने पहले भी कहा था यदि आप फॉरवर्ड का यूज करते हो तो नॉट नहीं लगाना है। क्यों? क्योंकि ये वर्ड अपने आप में नेगेटिव है। तो he forbade his friend to smoke, तो आप ऐसे भी बना सकते हो इनडायरेक्ट और ऐसे भी बना सकते हो, दोनों ही सही है। लेकिन फिर मैं कह रहा हूं कि यहाँ पे जो फॉरवर्ड है ये अपने आप में एक नेगेटिव वर्ड है, तो इसके साथ नॉट नहीं लगाना, केवल टू लगाना है। Clear? He said to Mohit don't pluck the flowers, उसने मोहित से कहा फूलों को मत तोड़ो। क्या है, ऑर्डर दिया जा रहा है। तो he ordered Mohit do not, don't है, नॉट टू लगा दो, not to pluck the flowers. कितना आसान है यार। या वही आप यहाँ पे फॉरवर्ड का यूज भी कर सकते हो, लेकिन यहाँ फिर नॉट नहीं लगाना है, ध्यान रखना। तो क्लियर है सेंटेंस, गुड। नेक्स्ट आइए, जब इंपेरेटिव सेंटेंस हमारे एम्फेटिक हो, एम्फेटिक मतलब होता है प्रभावशाली, उन पे थोड़ा जोर दिया जाए तो उनको हम एम्फेटिक बोलते हैं। और इसमें जो हम डू का यूज करते हैं पहले, क्लियर, अभी पता चल जाएगा। इंपेरेटिव सेंटेंस के पहले डू का यूज सेंटेंस को एम्फेटिक यानी जोरदार बनाने के लिए किया जाता है, यानी उसमें वजन डाल दिया जाता है। तो डू का यूज हम करते हैं इंपेरेटिव सेंटेंस में एम्फेटिक बनाने के लिए। तो इस प्रकार के सेंटेंस को जब इनडायरेक्ट में आप चेंज करोगे ना, तो डू को हटा दो, उसका कोई काम नहीं है यहाँ पे। जैसे Rakesh said to me do come again, Rakesh ने मुझसे कहा फिर से अवश्य आइए। तो यहाँ जो डू का यूज है ना, ये अवश्य या जरूर उस सेंस में आता है। तो प्रभावी बनाया ना कि कम अगेन का मतलब क्या है, फिर से आइए या फिर से आओ, लेकिन आपने इसके आगे डू लगा दिया तो ज्यादा एम्फेटिक हो गया कि अवश्य यानी उस पर वजन डाला, जरूर आप आइए। तो ये बात हो गई मतलब यहाँ पे। और आपको पता है हमारा एम्फेटिक जो सिंपल इंपेरेटिव सेंटेंस है वो वर्ब से शुरू होता है, लेकिन इसके आगे भी यहाँ डू का यूज किया गया है। तो ये हो गया हमारा एम्फेटिक।
बनाओ। राकेश राकेश ने मुझसे कहा फिर से अवश्य आइए, तो एक तरह से रिक्वेस्ट है, तो राकेश रिक्वेस्टेड मी, डू को तो हटा दो क्योंकि हमारा नियम कह रहा है ये, क्योंकि एम्फेटिक है, और यहाँ से इन्वर्टेड कॉमा को हटाओगे, टू लगा दोगे, फिर कम अगेन वैसे की वैसे लिख दोगे। बता बेटा कहाँ दिक्कत नहीं है ना? गुड। अब यहाँ देखो, उसने सीमा से कहा अपना मत जरूर दो, एम्फेटिक है, जरूर का यूज हुआ है, तो she said to Seema do cast your vote. देखिए लोकतांत्रिक देश है हमारा और वोट देना सबका अधिकार है, तो उसने कहा, उसने सीमा से कहा अपना मत जरूर दो, हो सकता है कि जीतने वाला एक ही वोट से जीते भाई। बनाओ, सलाह दी जा रही है, सी एडवाइज सीमा, डू को तो हटा दो, इन्वर्टेड कॉमा लगा के टू लगाओ, कास्ट योर आया है, सेकंड पर्सन है, और सेकंड पर्सन का क्या है हमारा, ये पजेसिव एडजेक्टिव है, ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। ऑब्जेक्ट कौन है? सीमा, किसी लड़की का नाम है, और सी, सी हो जाएगा इसका सब्जेक्ट, और सी का पजेसिव एडजेक्टिव होता है हर, क्या होगा? हर, तो हर वोट। क्लियर है? अब एक चीज ध्यान रखिए, डू का यूज यदि मेन वर्ब के रूप में हो, अभी हमने देखा एम्फेटिक में हुआ, लेकिन यदि डू का यूज मेन वर्ब के रूप में हो तो, तो डू को नहीं हटाते हैं, ध्यान रखना। केवल एम्फेटिक वर्ड में हम डू को हटाते हैं जब इनडायरेक्ट बनाते हैं, लेकिन यदि डू का यूज मेन वर्ब के रूप में हुआ हो, मुख्य क्रिया के रूप में, तो फिर आप डू को नहीं हटाते, समझिए। The teacher said to me do your homework, the teacher said to me do your homework. Teacher, अध्यापक ने मुझसे कहा कि अपना गृह कार्य करो। तो देखिए आपको पता होगा यह डू है, इसके बाद और कोई वर्ब तो नहीं है ना, तो फिर ये मेन वर्ब के रूप में यूज हुई है। क्लियर है? तो ऑर्डर हो गया, टीचर कह रहा है द टीचर ऑर्डर्ड मी, ये हटा दो, लिख दो यहाँ पे टू, और वैसे वैसे डू योर आया है, सेकंड पर्सन है, इसके अनुसार चेंज होगा मी, तो मी का सब्जेक्टिव केस क्या होता है? आई, और आई का पजेसिव एडजेक्टिव क्या होगा? माई, तो डू माई होमवर्क. क्लियर है? ध्यान रखिएगा यहाँ डू के बाद और कोई वर्ब नहीं है इसके जस्ट बाद, तो ये जो है मेन वर्ब के रूप में यूज हुआ है। अब अगला सेंटेंस देखो, the teacher said to me, teacher ने मुझसे कहा डू कंप्लीट योर होमवर्क. तो यदि हमारा देखिए एम्फेटिक तो यही शुरू हो गया, कंप्लीट योर होमवर्क, अपना गृह कार्य पूरा करो, तो कंप्लीट के आगे भी डू लग गया, कंप्लीट तो अपने आप में वर्ब थी यहाँ पे मेन वर्ब, लेकिन उसके आगे भी डू लग गया, तो ये डू है ना यहाँ एम्फेटिक बना रहा है, डू कंप्लीट योर होमवर्क यानी अपना गृह कार्य जरूर करो या अवश्य करो।
तो ये हो गया the teacher ordered me, do को हटा दो क्योंकि एम्फेटिक है, टू लगाओ, कंप्लीट योर है, इसके अनुसार चेंज होगा तो माई हो जाएगा जैसे ऊपर बताया, होमवर्क। तो ये कंफ्यूजन रहता है, बहुत से बच्चे कहते हैं सर कैसे पता चलेगा डू का यूज मेन वर्ब के रूप में हुआ या एम्फेटिक के रूप में यूज हुआ। तो एम्फेटिक के रूप में यदि यूज होता है तो उसके बाद भी वर्ब होगी जो हमारा मेन सेंटेंस होगा, लेकिन यदि मेन वर्ब के रूप में यूज हुआ तो इसके बाद वर्ब नहीं होगी। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ ना? तो यहाँ डू के बाद वर्ब नहीं है, जबकि यहाँ डू के बाद कंप्लीट भी क्या है, वर्ब है, कंप्लीट योर होमवर्क। यदि हमारे इंपेरेटिव सेंटेंस में टैग क्वेश्चन भी दिया हुआ हो तब क्या करोगे? जैसे he said to me open the window will you. ये will you क्या है? टैग क्वेश्चन है जो दिया हुआ है इसमें। तो आप क्या करोगे, इस टैग क्वेश्चन को तो भूल जाइए, दिया है तो कोई बात नहीं, दे देने दीजिए, हमें क्या फर्क पड़ रहा है, क्योंकि इसका कोई महत्व ही नहीं है यहाँ पे जब हम Direct से Indirect बनाते हैं। बाकी सेंटेंस आप अपने हिसाब से बनाइए मजे से। तो सी आस्क मी, इसको हटाओ, टू लगाओ, ओपन द विंडो। तो मैंने कहा था यदि आपको कुछ समझ नहीं आए कि हम क्या लगाए ऑर्डर रिक्वेस्ट, तो आप आस्क का यूज कीजिए, सबसे सिंपल तरीका यही है। तो समझ में आपको बात आ गई होगी, सिचुएशन आपको समझ में आ गई होगी। बहुत सिंपल ये सेंटेंस है, इनमें तो कोई टेंस भी बदलने की जरूरत नहीं पड़ती। क्यों? क्योंकि इनमें केवल एक वर्ब होती है और उसके बाद कुछ वर्ड जुड़े होते हैं, यही होता है ना, बहुत आसान है। तो पहला है, यदि लेट सुझाव यानी सजेशन या प्रस्ताव, प्रपोजल का बोध हो, जब सजेशन या प्रपोजल का बोध हो तो उसके लिए क्या स्पेशल रूल्स होंगे, क्योंकि जनरल रूल्स तो सभी के लिए एक जैसे ही हैं। क्लियर है? तो रिपोर्टिंग वर्ब क्या करना है, अगर से है तो प्रपोज या सजेस्ट में कन्वर्ट कर दो, यदि सेज है तो प्रपोजेज या सजेस्टेज में कन्वर्ट कर दो, यदि सेड है तो प्रपोज्ड या सजेस्टेड में कन्वर्ट कर दो। कॉन्सेप्ट क्लियर है? ध्यान रखिएगा रिपोर्टिंग वर्ब को आपको कैसे चेंज करना है। इसमें एक खास बात है, जब आप रिपोर्टिंग वर्ब इनमें चेंज करोगे और यदि रिपोर्ट इसके बाद, इनके बाद ये रिपोर्टिंग वर्ब इनके बाद यदि ऑब्जेक्ट का यूज हुआ है तो फिर आप टू लगा करके ऑब्जेक्ट लिखोगे, ये आपको विशेष ध्यान रखना है। तो यदि ऑब्जेक्ट है तो टू वैसे भी उसमें ऑलरेडी होगा, तो आपको यहाँ टू लगाना है, ये ध्यान रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, क्योंकि पहले हमने क्या किया था, टू को इसी में मान लेते थे, लेकिन यहाँ आपको टू लगाना है, तो ये क्लियर हो जाना चाहिए। नेक्स्ट क्या है, इन्वर्टेड कॉमाज को दैट में बदल दोगे, क्लियर। फिर जो लेट है उसको शुड में चेंज करना है।
और जो लेट के साथ अस आएगा, क्योंकि let us ये वाले शुरू होने वाले, let us से शुरू होने वाले सेंटेंस ही हमारे क्या है, सजेशन और प्रपोजल को शो करते हैं। तो लेट को तो आपने शुड में बदल दिया, लेकिन अस का क्या करोगे, इसको वी या दे में आप चेंज कर दोगे। आँख बंद करके कर दो, वी लगा दो या दे लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है, सब सही है। लेकिन फिर भी यदि आप ध्यान रख सकते हो तो देखिए, यदि रिपोर्टिंग वर्ब का हमारा सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट दोनों में से कोई भी यदि फर्स्ट पर्सन है तो आप वी का यूज करो, ज्यादा बेहतर है। क्लियर है? यदि रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट फर्स्ट पर्सन है तो आप वी का यूज करो, अन्यथा आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं है। कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो वी या दे में से कुछ भी लगा दो, दोनों सही है। प्रोनाउन हमारा वी या दे हो गया। इसके बाद हम शुड का यूज करते हैं। तो ध्यान रखना, पहले हम प्रोनाउन का यूज करेंगे वी या दे का, उसके बाद लेट को हम शुड में कन्वर्ट करके लिखेंगे। तो पैटर्न ये होता है, let us फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है Direct में। जब इनडायरेक्ट बनाते हैं तो पहले हम प्रोनाउन लिखेंगे वी या दे में से कोई भी एक, इसके बाद शुड और फिर वर्ब की first form. Concept clear? Screenshot ले लो, आगे काम आएगा। अब आप यहाँ देखिए, Seema said to Ravi let us go to market. Seema ने रवि से कहा आओ बाजार चले या बाजार चले। तो ये एक प्रपोजल भी हो सकता है, उसके सामने प्रस्ताव रखा, या फिर उसका सजेशन भी हो सकता है। क्लियर है? तो ये सजेशन और प्रपोजल वाले जो सेंटेंस है ना, वो let us से शुरू होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अब आप चेंज कीजिए, सीमा, इसके बाद प्रपोज भी हो सकता है, सजेस्ट भी हो सकता है, सजेस्टेड भी हो सकता है, दोनों में से आप किसी एक का यूज करो। इसके बाद मैंने कहा था टू यदि ऑब्जेक्ट है तो टू और इसके बाद फिर ऑब्जेक्ट, ये आपको ध्यान रखना है। इन्वर्टेड कॉमा हटाओ, दैट लगा दो। फिर क्या करोगे, पहले let us है तो ये जो अस है ना, इसको आप वी या दे किसी एक में कन्वर्ट करके लिख दो। फिर लेट को चेंज कर दोगे शुड में, इसके बाद जो वर्ब आई है उसकी वैसे फर्स्ट फॉर्म और फिर आगे का सेंटेंस वैसे की वैसे। बताओ कहाँ दिक्कत है? इसलिए मैं कह रहा हूं ध्यान से सुन लो और देख लो, जरूरत पड़े तो लिख लो पेन कॉपी लेके, पूरे नंबर दिलाऊंगा। I said let us help the poor, मैंने कहा आओ गरीबों की मदद करें। ठीक है, प्रस्ताव हो सकता है, सुझाव भी हो सकता है, क्योंकि let us से शुरू हुआ हमारा sentence. I propose, I propose या सजेस्टेड। अब यहाँ देखिए ऑब्जेक्ट नहीं है तो फिर आपको टू लगाकर ऑब्जेक्ट लिखना ही नहीं है। तो ये इस यहाँ क्लियर था, क्योंकि यहाँ ऑब्जेक्ट भी था तो फिर टू लगा के लिखना था, तो इसको वैसे के वैसे रख दो, इन्वर्टेड कॉमा हटाओ, दैट लगा दो। वी या दे का किसी का यूज करो, लेकिन मैंने बताया था यदि रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट फर्स्ट पर्सन है, जैसे आई या फर्स्ट पर्सन है, तो आप वी लगाओ, ज्यादा अच्छा होगा, अन्यथा कुछ भी लगाओ, वी या दे में से कोई दिक्कत नहीं है। आप क्या करो, आप ये जो हमारा लेट था इसको शुड में बदला, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हेल्प और फिर दी पुअर। क्लियर है? कहीं दिक्कत है क्या? नहीं है।
तो इसका हिंदी होता है, मैंने सुझाव दिया कि हमें या उन्हें गरीबों की मदद करनी चाहिए। तो वी या दे में से किसी का भी यूज़ कर सकते हो। क्लियर? नेक्स्ट, जब लेट का मीनिंग होता है विश या डिजायर, यानी इच्छा के लिए, जब इच्छा का बोध हो, यानी किसी प्रकार की विश की जा रही है या फिर कोई डिजायर की जा रही है, तब हम जो है इसका यूज़ करते हैं। लेट का जब विश और डिजायर का बोध हो तो क्या करेंगे, ये है मेरा कहने का मतलब। क्या करोगे, रिपोर्टिंग वर्ब से को विश में कन्वर्ट कर दो, सेज को विशेज में और सैड को विश्ड में कन्वर्ट कर दो। क्लियर है? जब कोई विश या इच्छा का बोध हो रहा हो लेट से। इन्वर्टेड कॉमा को दैट में बदल दोगे जैसे बताया था। लेट को शुड में बदलना है यहाँ भी, जैसे Kamla said let me go out, Kamla ने कहा मुझे बाहर जाने दो। तो एक तरह से उसकी ये इच्छा है या उसने इसकी विश है कि मुझे बाहर जाने दो, तो लेट मी गो आउट। आप क्या करोगे, कमला सैड को किसमें बदलोगे, विश, इन्वर्टेड कॉमा हटाओ, दैट लगा दिया। अब क्या करोगे, क्योंकि लेट को तो आप शुड में बदल दोगे, लेकिन उससे पहले हमें क्या देना होगा, प्रोनाउन, जो कि एक सब्जेक्ट होगा। तो यहाँ देखिए क्या है, मी है, और मी जो है ना, इसको ये क्या है, ऑब्जेक्टिव केस में है, और यहाँ हम लिखते हैं सब्जेक्टिव केस। अब एक चीज ध्यान रखिएगा, मी क्या है हमारा फर्स्ट पर्सन, किसके अनुसार चेंज होगा, रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार। कौन है, कमला। तो कमला लड़की है, लड़की के लिए हम सी का यूज करते हैं, तो सब्जेक्टिव केस क्या होगा, सी। फिर लेट का शुड और फिर गो आउट, वैसे वैसे। बताइए बेटा कहाँ दिक्कत नहीं है ना। Next, he said let him be my friend, इसका मतलब है उसने कहा उसे मेरा मित्र बनने दो। क्लियर? तो ये उसकी इच्छा है, उसने कहा उसे मेरा मित्र बनने दो। तो सी और सैड की जगह विश्ड, इन्वर्टेड कॉमा हटाओ, दैट लगा दिया, लगा दिया। इसके बाद ये जो हमारा लेट के बाद हिम है, जो प्रोनाउन है, ये क्या है, ऑब्जेक्टिव केस में है हिम। और हिम जो है आपको पता है ये थर्ड पर्सन है, यानी ही का ऑब्जेक्ट होता है हिम, और थर्ड पर्सन चेंज नहीं होते हैं। लेकिन भैया ठीक है, चेंज तो नहीं होते, लेकिन यहाँ तो हमें इसका सब्जेक्टिव केस लेना पड़ेगा। तो हिम का सब्जेक्ट होता है ही, क्योंकि हिम तो क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो इस बात को क्लियर कर लो या समझ लो। यहाँ दिक्कत आती है कि सर ये हिम के अनुसार तो ये चेंज होना नहीं, क्योंकि ये तो थर्ड पर्सन है ना, अरे ही का ऑब्जेक्ट है ना हिम, लेकिन हमें यहाँ लेना क्या होता है, सब्जेक्टिव केस। तो हिम का जो सब्जेक्ट होता है वो होता है ही। इसके बाद लेट को बदल दो शुड में, और ये वर्ब की first form be, my friend, my आया है, माई क्या है, फर्स्ट पर्सन है, और पजेसिव एडजेक्टिव है तो फ़र्स्ट पर्सन चेंज होता है सब्जेक्ट के अनुसार। सब्जेक्ट क्या है? सी। सी का पजेसिव एडजेक्टिव क्या होगा? हर। तो हर फ्रेंड। बताइए कहीं दिक्कत है क्या? इसका मीनिंग होगा उसने चाहा कि वह उसका मित्र हो, ऐसी उसकी चाहत है, ऐसी उसकी इच्छा है। एक और सेंटेंस ले, Ravi said let me celebrate my birthday. Ravi ने कहा मुझे मेरा जन्मदिन मनाने दो, ऐसी इच्छा है उसकी। तो पापा से कहा कि पापा मेरी ऐसी इच्छा है कि मुझे मेरा जन्मदिन मनाने दो। ठीक है भैया मनाएँगे, चलो हम भी मनाते हैं, कन्वर्ट करो इनडायरेक्ट में। रवि विश, फिर इसके बाद इन्वर्टेड कॉमा हटा के दैट लगाओ, लगा दिया। ये क्या है? लेट के बाद मी है, मी ऑब्जेक्टिव केस है, किसका? आई का। और आई हमारा फ़र्स्ट पर्सन होता है या मी भी फ़र्स्ट पर्सन हुआ, चेंज होगा सब्जेक्ट के अनुसार। सब्जेक्ट कौन है? रवि, किसी लड़के का नाम है, जो क्या होगा इसके लिए हम ही यूज़ करते हैं, तो इसका सब्जेक्ट हो गया ही। लेट को बदला शुड में, सेलिब्रेट वैसे के वैसे आ जाएगा, फ़र्स्ट फॉर्म है वर्ब की। माई बर्थडे, तो माई जो है ये फ़र्स्ट पर्सन है, पजेसिव एडजेक्टिव है, चेंज किसके अनुसार होगा फ़र्स्ट पर्सन? ये सब्जेक्ट के अनुसार। तो रवि यानी ही का पजेसिव एडजेक्टिव क्या होगा? His birthday. देखिए कितना आसान हो गया। नेक्स्ट है तीसरा, यदि लेट से अलाउ, परमिट या रिक्वेस्ट यानी अनुमति या ऑर्डर का बोध हो, जब अलाउ, परमिट यानी अनुमति या ऑर्डर का बोध हो तब क्या करोगे? रिपोर्टिंग वर्ब का क्या करना है? से को रिक्वेस्ट या ऑर्डर में बदल दो, सेज को रिक्वेस्ट या ऑर्डर्स में बदल दो और सेड को रिक्वेस्टेड या ऑर्डर्ड में बदल दो। क्लियर? इसके बाद इन्वर्टेड कॉमाज और लेट को हटाकर इसके बदले टू अलाउ या टू लेट का यूज़ करें। तो इन्वर्टेड कॉमाज के बदले तो हम टू का यूज़ करते हैं और लेट के बदले अलाउ या टू दोनों में से किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। और वर्ब को, हमारे जो वर्ब आएगी उसमें लेट के बाद तो टू प्लस वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म का यूज़ करना है। ये विशेष है यहाँ पे, जो वर्ब आएगी हमारे लेट के बाद उसमें टू प्लस वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म का यूज़ करना है। जैसे the student said to the teacher let me go home. ठीक है, अब विद्यार्थी ने अध्यापक से कहा मुझे घर जाने दो, तो एक तरह से क्या है, रिक्वेस्ट की जा रही है। विद्यार्थी ने अध्यापक से कहा मुझे घर जाने दो। The student requested the teacher, इसके बाद हमने इन्वर्टेड कॉमा हटाया, टू का यूज़ किया। लेट के बदले हम अलाउ या लेट का भी यूज़ कर सकते हैं, तो टू अलाउ या टू लेट किसी का भी यूज़ कर दो।
इसके बाद यहाँ पे आया मी, और मी क्या है? फ़र्स्ट पर्सन है, चेंज होगा सब्जेक्ट के अनुसार। कौन है? स्टूडेंट, विद्यार्थी है, एक विद्यार्थी की बात हो रही है तो इसके लिए हम ही यूज़ करते हैं, इसका ऑब्जेक्ट हो जाएगा यहाँ हिम, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद हम ये ऑब्जेक्टिव केस में यूज़ करते हैं इसलिए। फिर कहा कि वर्ब के पहले आपको टू लगाना है, तो टू गो और फिर होम। देखिए बहुत ही आसान है। तो विद्यार्थी ने अध्यापक से अनुरोध किया कि उसे घर जाने की अनुमति दे। Next, the principal said to the peon let the student come in. तो इसका चेंज होगा, द प्रिंसिपल ऑर्डर दे रहा है पियोन को, तो ऑर्डर आ जाएगा, ऑर्डर द पियोन, फिर टू अलाउ या टू लेट कुछ भी लिख दो। यहाँ पे दी स्टूडेंट है, वैसे के वैसे आ जाएगा दी स्टूडेंट। इसके बाद वर्ब के पहले टू लगाओगे, टू कम फिर इन। नेक्स्ट है, यदि लेट का यूज सपोजिशन यानी कल्पना का बोध हो, इस सेंस में यूज हो, और ये लेट इट बी का यूज जो है इसमें होता है सामान्यतः, या लेट देयर बी का यूज भी किया जाता है। तो रिपोर्टिंग वर्ब को सपोज में बदल दो, इन्वर्टेड कॉमा के बदले डेथ का यूज करें, लेट को हटा दो, और इट बी की जगह पे टू बी का यूज करना है, या देयर भी हो तो देयर टू बी का यूज करना है। ये आपको विशेष ध्यान रखना है। यदि इट बी है तो टू बी का लेट के बाद, और लेट के बाद देयर भी है तो देयर टू बी में उसको चेंज कर दो। जैसे the teacher said let it be a triangle, अध्यापक ने कहा मान लो ये एक त्रिभुज है, तो कल्पना की जा रही है, सपोजिशन का बोध है। द टीचर, तो आप लिख दो सपोज सेड की जगह इन्वर्टेड कॉमा हटाओ, दैट लगा दिया, इट बी है टू बी का यूज करोगे, ए ट्राइंगल वैसे के वैसे। अध्यापक ने माना कि यह एक त्रिभुज है। एक और एग्जांपल लें, the teacher said let it be a square. The teacher suppose, said की जगह सपोज आएगा, इन्वर्टेड कॉमा हटाओ, दैट लिखा, लेट को हटा दो, इट बी है टू बी का यूज करना है, फिर ए स्क्वायर वैसे कि वैसे लिख दोगे।